Thought of the day, आज का विचार क्या है?
मत सोचिए कि आत्मा के लिए कुछ असंभव है। ऐसा सोचना सबसे बड़ा विधर्म है। अगर कोई पाप है तो वो यही है, ये कहना कि मैं निर्बल हूं या अन्य निर्बल है।
स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर इसी थॉट के साथ आपकी शुरुआत करती हूँ। चलिए क्या कुछ खास नज़र डालते हैं। आज 15 अक्टूबर 2020 है और फर्स्ट पॉइंट क्या है? टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में एकमात्र भारतीय प्रविष्ट से कौन सी फिल्म थी? तो वो थी कारखानी साची वारी। ठीक है, याद रखिएगा, टोक्यो में जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ उसमें एकमात्र फिल्म गई थी, क्या नाम था? कारखानी साची वारी। नेक्स्ट क्या है? Your best day is today. Your best day is today पुस्तक किसने लिखी है? ये किसकी है ये? तो अनुपम खेर की है, याद रखिएगा। तो ये अनुपम खेर की तीसरी बुक है, यानी इससे पहले और भी बुक आ गई हैं, उनके नाम देख लीजिए। पहली बुक जो आई थी उसका नाम क्या था? Lesson life taught me unknowingly, मतलब मैं जिंदगी ने मुझे सिखाया बिना मुझे कुछ जाने, ठीक है, या बिना मैंने कुछ जाने मैंने जिंदगी से काफी कुछ सीखा है। दूसरी बुक थी इनकी the, the best thing about you to you, सबसे अच्छी चीज क्या है? तुम में तुमसे ही। ठीक, इस चीजों को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है? एक आपको न्यूज में वर्ड मिला टीनिस, ये क्या है? क्या है टीनिस? तो ये क्या है? कोविड नाइन्टीन एवं इसके इंफेक्शन को रोकने के लिए किए गए उपायों से मरीजों में बढ़ रही है क्या? टीनिस्ट। टीनिस्ट ये क्या है? ये कानों में बजने वाले बजने के रूप में वर्णित है, यानी कानों में आवाज की गूंज सुनाई देती है। जैसे कभी-कभी अगर आप ध्यान दियोगे, अगर आपकी तबीयत खराब हुई होगी तो आपको अचानक कानों में बीप की आवाज सुनाई देती है या फिर सन्न की आवाज सुनाई देती है। तो वो क्या है? वो इसी को कहते हैं कानों में आवाज का गूंजना या आवाज की ध्वनि एक सुनाई देना, और कुछ देर के बाद वो सही हो जाता है। तो अभी कोविड नाइन्टीन के जितने पेशेंट हैं उन्हें इन समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। तो ये वर्ड याद रखिएगा, ये एक और हाँ, ये एक बीमारी नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। हो सकता है स्टेटमेंट वाइज दें कि क्या एक प्रकार का ये डिजीज है, बीमारी है, तो नहीं, ये एक प्रकार की बीमारी नहीं है, एक प्रकार की अवस्था है जिसमें ये ऐसा हो जाता है, लेकिन फिर वो खुद ही ठीक हो जाता है आपके अच्छे डाइट की वजह से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है?
किस राज्य में कुपोषण को कम करने के लिए पूर्व पोषण कार्यक्रम में मछली और मछली आधारित उत्पादों को शामिल करने की बात कही गई है? तो अभी हम जान रहे हैं सितंबर मंथ में हमने क्या मनाया था? कुपोषण माह मनाया था, ठीक है, कुपोषण वीक मनाया था पूरा का पूरा सितंबर को हम। तो कुपोषण को खत्म करने के लिए उड़ीसा सरकार ने, उड़ीसा सरकार का अभियान है, उड़ीसा सरकार ने खाने जो पूर्व पोषण अभियान है, कार्यक्रम है, उसमें मछलियों को खाने के लिए कहा गया है, यानी मछलियों से बनी हुई चीजें प्रोवाइड करी जाएंगी छोटे कस्ते के लोगों को भी। और ये जो कार्यक्रम है वो पायलट रूप में कहाँ पे शुरू किया गया है? उड़ीसा के मयूरभंज जिले में, और जो 50 आंगनवाड़ी केंद्र में इसको शुरू किया गया। अगर ये सक्सेसफुल रहा तो पूरे उड़ीसा में इसको लॉन्च किया जाएगा। और अगर उड़ीसा से ध्यान रखिएगा तो उड़ीसा में ही आपको क्या मिलता है? टर्टल मिलते हैं, ओलिव टर्टल, ठीक है, और येलो रंग का टर्टल भी हमें यहीं देखने को मिला था। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये क्या है, किसने जल संरक्षण पुरस्कार 2019 जीता है? तो अगर संस्था के अकॉर्डिंग पूछेगा, देखिए इसमें तीन कैटेगरी आई थी, ठीक, एक तो आपको पर्सन को मिला, ठीक है, मतलब इंस्टीट्यूट को मिला, किसी एक संस्था को, ठीक, और एक आपको मिला किसी राज्य को, ठीक है, स्टेट को, और एक मिला आपके जिले को। तो अगर पूछेगा इंस्टीट्यूट को किसे मिला, तो ये मिला है वैष्णो देवी साई बोर्ड को। ये इन्हें और भी कई प्राइज पहले मिल चुके हैं, लेकिन अभी इस बार का जल संरक्षण पुरस्कार 2019 वैष्णो साई देवी साई बोर्ड को मिला है। और इसे 2018 में best clean cleanness icon place भी मिला था, ठीक है, याद रखिएगा इसी इंस्टीट्यूट को कब, 2018 में। और ये इसका दूसरा संस्करण है, ये पॉइंट भी याद रखिएगा। और अगर जिले के बाद में पूछा जाए, मतलब कौन सा जिला सबसे अच्छा रहा, तो आंध्र प्रदेश का कडप्पा जिला जो है वो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया जल को संरक्षित करने में। अगर राज्य पूछेगा तो हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था वो राज्य कौन है आपका सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला ऑल ओवर, तो वो आपका तमिलनाडु है, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। अच्छा हाँ, एक और पॉइंट याद रखिएगा, अभी कर्नाटक में, कहाँ पे, कर्नाटक के मैसूर में, कहाँ पे, मैसूर में भारत का पहला फर्स्ट भारत का भारत का पहला क्या चंदन संग्रहालय लगाया गया है, ठीक है, चंदन संग्रहालय। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, ये कहाँ पे लगाया गया, ये फर्स्ट है तो इम्पोर्टेंट बन जाता है। ये खोला गया है कहाँ? कर्नाटक के मैसूर में। ये अभी अभी न्यूज़ मुझे मिली तो मुझे याद आ गया, तो मैंने इसको लिखा नहीं था तो मैं सोचा आपसे डिस्कस कर लूँ। ये ऐसी चीज़ें आती हैं पहली पहली कहाँ हुई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है? ये है I R C T C किन स्थानों से 12 से 17 दिसंबर तक के लिए भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा का आयोजन कर रहा है। तो कहाँ पे कर रहा है ये? हैदराबाद से सिकंदराबाद जाएगा। इस बार की थीम क्या इन्होंने रखी है? तो सो इंडिया टू इंडियंस, यानी इंडियन भारतीयों को भारत दिखाओ, याद रखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये क्या है? खलीफा बिन सलाम इस्लाम अल खलीफा किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो ये बहरीन के, बहरीन के, ठीक है, बहरीन के प्रेसिडेंट थे और सबसे ज्यादा लंबे, दुनिया के सबसे लंबे समय तक सेवा में रहने वाले पीएम थे ये। इनका फोर्टी एटी फोर साल में इनकी मृत्यु हो गई। और दूसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है, बहरीन के नए प्रेसिडेंट का नाम क्या है, यानी प्रधानमंत्री का? तो crown prince Ahmad bin Isa Al Khalifa. तो अल खलीफा तो सब में रहता है, तो आपको क्या याद रखना पड़ेगा? अहमद बिन ईसा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, ये देखिए, ये है भोरमदेव वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये छत्तीसगढ़ में है। ये न्यूज में क्यों रहा? क्योंकि यहीं पे कान्हा टाइगर रिजर्व है और आपका कंच, कंचन कमर, कमार टाइगर रिजर्व है। इन दिनों के बीच में एक बाघों के लिए गलियारा बनाया जाता है और गलियारा जो है वो इसी नाम से, मतलब ये गलियारे के रूप में ही काम करता है। कौन? भोरम देव वन्य जीव अभ्यारण्य। और ये न्यूज में इसलिए रहा क्योंकि यहाँ पे एक बाघ की मृत्यु मिली, मतलब डेड बॉडी मिली, जिससे ये न्यूज़पेपर में छाया रहा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए वो क्या है, ये इंपॉर्टेंट है एस्पिरेंट। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के तहत वर्ष 2020 किस महीने को आधार वर्ष माना है? ठीक है, याद रखिएगा। तो आधार वर्ष अगर बोला जाए, आधार महीना किसको माना, आधार वर्ष नहीं सॉरी, आधार महीना किसको माना, यानी बेस मंथ जो है वो September मंथ को माना गया है आत्मनिर्भर भारत के लिए। और हम आज जानते हैं कि आत्मनिर्भर भारत किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, तो वित्त मंत्री द्वारा, मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसमें कि जितने भी लोग बेरोजगार हो गए हैं तो उन्हें प्रोवाइड किया जा रहा है चीज़ें। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फ्री फ्री नहीं, ट्री फ्रॉग फ्रॉग प्रजाति का को खोजा गया कहाँ पर? तो अंडमान निकोबार द्वीप में उसको खोजा गया और ये इंडिया, चाइना और इंडोनेशिया ने मिलकर इसे खोजा है। और अगर पॉइंट देखा जाए, एक चाइना से इंपॉर्टेंट पॉइंट न्यूज़ आई थी, क्या है? जो सेवानिवृत्त कर्मचारी होते हैं को सहायता प्रदान करने के लिए एक नया कानून पास किया है। पहले यहाँ पे ऐसा कोई कानून नहीं था, क्योंकि अगर आप आर्मी में ज्वाइन हो और अगर आप रिटायर हो जाते हो तो कुछ आपको को उसमें कुछ मिलता है, जैसे पेंशन मिले या कोई और भी सुविधाएं मिले, जैसे इंडिया में दिया जाता है, लेकिन ऐसा चाइना में नहीं था। लेकिन अब वहाँ की मिलिट्री को भी उन्होंने एक ऐसा कानून लेकर आए हैं जिसे कुछ सुविधाएं देंगे। अब क्या देंगे वो तो वो जाने, बट हाँ ऐसा कुछ सुविधा करने वाला अपने कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन है? चाइना है। इस पॉइंट से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है? ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पांचवें आयुर्वेदा दिवस पर किन दो राज्यों में आयुर्वेदा संस्था का उद्घाटन किया? तो एक आपका जामनगर गुजरात में और जयपुर राजस्थान में किया। ये पांचवा था। और हम कब आयुर्वेद दिवस मनाते हैं? तो 13 नवंबर 2019 से मना, सॉरी 16 से मनाते आ रहे हैं। इस पॉइंट को याद रखिएगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या कि W H O set up a centre for traditional medicine in India, यानी इंडिया में, भारत में एक पूरे वर्ल्ड का एक ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर लगाया जाएगा, तो इसलिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है ये। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ऑपरेशन थंडर 2020 का संबंध किससे? ये इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ऑपरेशन थंडर किससे संबंधित है? तो वन्य जीव और वन्य अपराध से, यानी जैसे अभी चंदन की लकड़ियां जो पास आउट की जा रही थी, भेजी जा रही थी, स्मगलिंग करी जा रही थी, उसको पकड़ में आ, पकड़ा गया। तो इसलिए ये चीज न्यूज में रहा कि ये जो ऑपरेशन थंडर है वो किससे संबंधित है, तो आपको याद रखना है वन्य जीव आपके विनियम अपराध से है। और ये 2017 से कंटिन्यू चलाया जा रहा है, इसका ये चौथा संस्करण था। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे नजर डालें, वो क्या है? भारत ने सीमा संघर्ष को रोकने के लिए किस देश के साथ तीन स्तरीय विघटन योजना यानी थ्री स्टेप डिसएंगेजमेंट प्लान पर सहमति जताई है? तो ये चीन के साथ सहमति जताई गई है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। और ये कहाँ पे इसकी बैठक हुई थी? आठवीं बैठक थी, किस नाम से? क्रॉप कमांड लेवल, कहाँ पे? चुंग सोल में। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या है? किस राज्य की विधानसभा ने सरना संहिता, सरना कोर्ट के प्रावधान के लिए एक प्रस्ताव पारित किया है। तो कहाँ की गवर्नमेंट ने किया है? यह आपकी झारखंड के द्वारा किया गया है। सरना है क्या? तो सरना एक जाति है, एक धर्म के अनुयायी हैं जो कि ये अपने आप को हिंदू नहीं मानते, ठीक है, पर ये अपने लिए अलग मांग कर रहे हैं, तो इसलिए ये वापस से न्यूज में रहे। तो आपको पता होना चाहिए जो सरना कम्युनिटी है, समुदाय, वो कहाँ पाया जाता है? तो आपके छत्तीसगढ़ में, सॉरी झारखंड में पाया जाता है, झारखंड, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या है आपका? वायु की खराब गुणवत्ता को देखते हुए किस राज्य ने प्रोजेक्ट एयर केयर लॉन्च किया है? तो अभी हम जान रहे हैं इस तरह के काफी ज्यादा इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। तो अभी हरियाणा सरकार के गुरुग्राम में, कहाँ पे? गुरुग्राम में एक air care project air care centre लगाया गया है और ये जो wind augmented air fusion unit यानी वायु स्थापित किया जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। वायु क्या है? तो वायु जो है वो आपका एयर क्वालिटी इंडेक्स को ही इम्प्रूव करने का एक क्या यूनिट है, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। ये कुछ थे इंपॉर्टेंट पॉइंट। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू एस्पिरेंट, आपका दिन शुभ हो।